हेलो एवरीवन, मैं Ratnesh Sharma एक बार फिर से आप सभी का YouTube channel CLASSROOM पर हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप ऐसी सिचुएशन में अपने घर पर बहुत अच्छे से होंगे, अच्छे से आप अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। और मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि कहीं ना कहीं आपने कोविड की जो वैक्सीनेशन हो रहा है वो भी आपने करवा लिया होगा, नहीं तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जल्दी से जल्दी आप वो अपना काम करवाएं, ठीक है, ताकि आप जल्दी से जल्दी जो पेंडेमिक हमारे सामने आ रखी है कि आप उससे अच्छे से लड़ पाओ, ठीक है। तब तक अच्छे से अपने घर पे रहो और पढ़ाई करते रहो। मैं आपको अलजेब्रा के अंदर दो चीज़ें एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज कंप्लीट आपको पढ़ा दी थी, एल्जेब्रिक फंक्शन मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था, जिसमें आज हम इसे ख़त्म कर लेंगे। लास्ट क्लास के अंदर मैं आपके साथ छह स्पेशल केस जो बनते हैं एल्जेब्रिक फंक्शन के वो आपके साथ डिस्कस कर रहा था, जिसके अंदर मैंने ये स्टार्टिंग वाले जो दो होते हैं फंक्शन, इनको तो मैंने एग्जाम्पल के साथ भी आपके साथ समझा दिया था। देखो इन सभी जगह पर हो सकता है कि कल यहाँ पर वो थोड़ा सा जल्दबाजी में यहाँ माइनस ही लिख दिया हो, हर जगह ये plus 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 वाले एक्सप्रेशन है। आपके सामने कल ऐसे भी क्वेश्चन आए थे बच्चों, थ्री अपॉन में एक्स प्लस एक्स अपॉन में थ्री, या ए स्क्वायर अपॉन में B square plus B square upon में A square equals to one है या माइनस वन है। आप कब पहचानोगे कि ये क्वेश्चन, जब भी, भी आप अचानक से अलजेब्रा का क्वेश्चन देखो, आप उस बात पर कैसे अप्रोच लगा पाओगे कि ये special case of algebraic function का क्वेश्चन है। तो बच्चों जब भी, भी आपको कोई चीज़ दिखे और उसके रेसिप्रोकल के साथ ऐड होकर अगर रिजल्ट में one minus one two minus two root three minus root three x है, वन अपॉन एक्स क्या है, उसका रेसिप्रोकल है यानी उल्टा है। अगर एक चीज अपने रेसिप्रोकल के साथ जुड़कर अगर इनमें से कुछ भी अगर आपके सामने रिजल्ट दे रही है तो समझ जाना वो special case of algebraic function का ही क्वेश्चन होगा। कल इसके ऊपर बेस मैंने आपको क्वेश्चन करा दिए थे, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाली बात तो मैं पाँच एक मिनट में ही ख़त्म कर दूंगा, ये तो बहुत आसान है। कल ये पढ़ा दिया था, आज की क्लास की शुरुआत मैं यहाँ से करता हूँ कि बच्चों अगर आपके पास में x प्लस वन अपॉन में x का मान अगर रूट थ्री है तो मैं आपसे कहता हूं कि x की पावर सिक्स बराबर होता है माइनस वन। पहले तो ये बात आप समझ लो और फिर आपको इस बात को फाइनल रिजल्ट के तौर पर ध्यान रखनी होगी कि ऐसा होता है, होता है। ऐसा कैसे कह दिया, तो बच्चों एक बार आप यहाँ पर क्यूब करो इसका, एक बार क्यूब का मतलब मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि x cube plus one upon में x cube निकालो।
तो मुझे बताओ x cube plus one upon में एक्स क्यूब आपके पास में क्या आएगा? बोलो ए क्यूब माइनस का थ्री ए, ए क्यूब का मतलब थ्री रूट थ्री आ जाएगा। अब इतना तो सभी समझ रहे होंगे। माइनस का थ्री ए यानी थ्री रूट थ्री, बच्चों इससे ये आपके पास कट जाएगा। तो मुझे बताओ क्या x cube plus one upon x cube का मान जीरो आ गया है क्या? अरे आ गया है, ठीक है। तो बच्चों x cube plus one upon x cube का मान अगर जीरो आ गया है तो आप यहाँ से अगर मैं एक्स क्यूब एलसीएम ले लूँ तो यहाँ बन जाएगा x की पावर सिक्स प्लस का वन और आर एच एस में तो आपके पास जीरो है ही है। X की पावर थ्री इधर जाएगा तो बोलो ये खत्म हो गया। अरे बोलो हो गया नहीं हो गया, इधर मल्टीप्लाई होगा जीरो से। तो मैं यहाँ से कह सकता हूँ x की पावर सिक्स प्लस का वन जीरो है तो x की पावर सिक्स का मान आपके पास कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस वन हो जाएगा। क्या ये बात आपको समझ में आ गई है क्या? बिल्कुल सेम प्रूफ आपके पास में ये होगा कि x plus one upon x का मान माइनस का रूट थ्री है, तो बच्चों a cube आपके पास में बनेगा, तो बोलो a cube, बोलो माइनस का थ्री रूट थ्री आ जाएगा, इसका प्रूफ करने लगोगे। फिर आपके पास आएगा a cube minus का थ्री ए, माइनस का आपके पास में थ्री और a, ए तो क्या आपके पास में माइनस का रूट थ्री है क्या, तो बच्चों उस केस में ये प्लस का हो जाएगा और फिर ये वापस कैंसिल होकर रिजल्ट क्या दे देगा, जीरो दे देगा। ठीक है, तो ध्यान रखना x की power six equals to minus one, ये चीज आप कब लगाओगे, जब x plus one upon x का मान चाहे प्लस में रूट थ्री हो या बच्चों माइनस में क्या हो, रूट थ्री हो। ऐसा भी हो सकता है कि वो आपके पास में ये वाली चीज ना रखकर इसको थोड़ा सा सोल्व करके आपके सामने रखे। कैसे, तो देखो x plus one upon x का मान अगर बच्चों रूट थ्री होता है तो मुझे एक बात बताओ, क्या x square plus one upon x square का मान आप निकाल पाओगे क्या? अरे बोलो हाँ या ना। बोलो ए स्क्वायर यानी रूट थ्री का स्क्वायर थ्री माइनस का टू करोगे तो वन। तो इस बात को समझना, x की power six equals to minus one आप कब कब अप्रोच आप लगा पाओगे, तो ये बात पहले तो ये समझो कि x plus one upon x का मान चाहे प्लस का रूट थ्री हो या माइनस का रूट थ्री हमें दिख जाए, तो हमें पूरा क्वेश्चन x की पावर सिक्स में सोचना है, क्योंकि हमें यहाँ से यही रिजल्ट पता है। और मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि कई बार वो ऐसा ना देकर हो सकता है इसे थोड़ा सा सोल्व करके आपके सामने रखे। मतलब कैसे, वो आपसे कह दे कि x square plus one upon x square का मान आपके पास क्या कह दे बच्चों, वन, तब भी, भी आप इस बात को समझना कि यहाँ भी x की पावर सिक्स बराबर क्या होगा, माइनस का वन होगा। ये समझ रहे हो ना, ये कैसे कह दिया मैंने।
ये ऐसे भी आपके सामने रखता है बच्चों कि x cube plus one upon में x cube का मान कितना है, ज़ीरो है। ध्यान रखना, हर पैटर्न के ऊपर बेस क्वेश्चन बने हैं, ऐसा नहीं कि इतना सा टेबल रट ली और हो गए आप माहिर बन गए अलजेब्रा में स्पेशल केस के, नहीं होगा। थोड़ा सा वो चेंज करके रखेगा आपके सामने और थोड़ा सा आप उलझ जाओगे, टाइम ज़्यादा लगा दोगे, या तो क्वेश्चन होगा नहीं, और हो भी गया तो जो टाइम एक्चुअल एक्चुअल में होना चाहिए क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए वो नहीं आ पाएगा प्रॉपर। तो इस बात को समझो, बेसिक केस तो ये है, basic special case of algebraic function तो ये है कि x plus one upon x का मान चाहे प्लस का रूट थ्री हो या माइनस का रूट थ्री, x की पावर सिक्स क्या होता है बच्चों, माइनस का वन, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास में ये चीज़ नहीं मिले तो x की पावर सिक्स माइनस वन कब कब होगा, तो बच्चों x square plus one upon x square का मान वन हो तब भी, भी आपको यही सोचना होगा, या x cube plus one upon में x cube का मान आपके पास में क्या हो, ज़ीरो हो, तब भी, भी बच्चों x की power six equals to minus one की ही अप्रोच आपको क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम लगानी होगी। मैं इतनी बार ये बात रिपीट कर चुका हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ हर एक बच्चे के माइंड में ये बात अच्छे से सेट हो गई होगी। चलो देखते हैं अब इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन, फिर ये वाला पार्ट बचा हुआ है जो मैं आपको सोल्व करा दूंगा। कल यहाँ माइनस लिख दिया था तो आप उसे प्लस मानो, ये सारा का सारा प्लस प्लस वाला ही एक्सप्रेशन है, ठीक है। जल्दी से देखते हैं उसे। देखो आपके सामने क्वेश्चन रख देगा, सबसे पहले थोड़े बेसिक क्वेश्चंस करा देता हूं कि x plus one upon में x का मान कितना है बच्चों, रूट थ्री है, ठीक है। और आपसे कह दिया जाएगा कि आप बताओ x की पावर कुछ भी वैल्यू आपके सामने रख देगा, जो भी रैंडमली आपके सामने आए, कि x की पावर 40 प्लस वन अपॉन में x की पावर 40 का मान क्या होगा। क्या मुझे बताओ इसे आप सोल्व कर लोगे क्या? क्योंकि आपने जैसे ही देखा कि x plus one upon x का मान रूट थ्री है, तो आपकी अप्रोच जो जानी चाहिए वो कहाँ जानी चाहिए कि जैसे ही आपने इसे देखा तो दिमाग काम करता है, x की पावर सिक्स जो होता है बच्चों वो माइनस का क्या होता है, वन, तो इसे x की पावर सिक्स में तोड़ दो, ठीक है। तो देखो x की पावर सिक्स यहाँ लिख दो सिक्स, तो बोलो क्या थर्टी सिक्स हो गया क्या? बोलो बचा कितना, x की पावर फोर। अरे ठीक है, तो बच्चों ये तो हो गया x की पावर थर्टी सिक्स, ये हो गया x की पावर फोर, बेस सेम है तो पावर ऐड करोगे तो फोर्टी बन जाएगा, प्लस वन अपॉन में वैसा ही के वैसा ही सिक्स की पावर सिक्स और x की पावर फोर। आप यहाँ सेवन रखकर डिवाइड भी कर सकते थे, वो बात भी मैंने आपको बताई थी कैसे कि आप यहाँ पर ये सोच सकते थे, इसका सॉल्यूशन मैं यहाँ कर दूंगा, आप इस बात को ऐसे भी लिख सकते हो इसके अलावा कि x की पावर सिक्स इसकी पावर सेवन लगा दो, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, बयालीस हो गया, चाहिए चालीस, तो मुझे बताओ क्या एक्स स्क्वायर का डिवाइड कर दो क्या, तो बोलो ये एक्सप्रेशन कितना बन गया चालीस प्लस, बोलो यहाँ पर x की पावर चालीस का मतलब x की पावर सिक्स की पावर कितनी हो गई सेवन, और बच्चों ये आपके पास क्या आ गया है एक्स स्क्वायर। ठीक है, मुझे बताओ यहाँ पर माइनस वन होता है, माइनस वन की पावर सेवन करोगे तो माइनस वन, तो ये क्या रिजल्ट देकर जा रहा है माइनस का वन अपॉन में एक्स स्क्वायर। बोलो ये क्या रिजल्ट दे रहा है, बोलो ये देगा माइनस का एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो बच्चों जब यहाँ सोल्व करोगे तो माइनस तो कॉमन ले लो, तो x square plus one upon में एक्स स्क्वायर, बोलो क्या ये वाली चीज़ सोल्व हो सकती है क्या, x प्लस वन अपॉन में एक्स रूट थ्री है, तो बोलो ये बात तो हमें वैसे ही याद है, x square plus one upon x square होता है बच्चों कितना वन, अरे याद है, तो वन बाहर माइनस है तो आंसर क्या आ जाएगा माइनस का वन। आप ऊपर वाली अप्रोच से भी सोच सकते हो बच्चों, यहाँ माइनस वन पुट करोगे सिक्स करोगे तो बोलो ये तो वन हो गया, तो बोलो बचा कितना एक्स की पावर फोर, मैं इसे हटा देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर भी बोलो माइनस वन की पावर सिक्स है, इवन नंबर है तो माइनस वन के ऊपर इवन पावर है तो वन ही आएगा, तो बचा क्या x की power four plus one upon में x की power four, x plus one upon x का मान रूट थ्री है तो x square plus one upon x square का मान आया था बच्चों वन, अरे बोलो आया था नहीं आया था, और ये तो हम पहले पढ़ ही चुके हैं कि x की power four plus one upon x की पावर फोर क्या होता है, बोलो जो वन आया है ए स्क्वायर उसमें से दो घटा दो तो बोलो फिर से रिजल्ट माइनस का वन आ जाएगा क्या, अरे आ जाएगा। तो आपका सोचने का तरीका ये भी हो सकता है, सोचने का तरीका ये भी हो सकता है, दोनों ही बातें आपके बिल्कुल सही हैं। दोबारा समझो, जरूरी नहीं कि x की पावर 41 आए, आप कुछ भी रैंडमली वैल्यू ले लो कि x की पावर 73 प्लस वन अपॉन में x की पावर 73, अरे ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पर एक्सप्रेशन आपके पास बचेगा जो कहीं ना कहीं आप पहले पढ़कर आ चुके हो। स्क्वायर का बच जाएगा, क्यूब का बच जाएगा, फोर फाइव कैसे भी तोड़ो बचेगा वही जो आप पहले पढ़कर आ चुके हो। इसलिए इसे पहले नहीं पढ़ाया जा सकता था, पहले स्क्वायर क्यूब पावर फोर ये सारे मैंने आपको पढ़ा दिए ताकि ये समझना आपके लिए आसान हो जाए।
तो बोलो इसे क्वेश्चन में दिया हुआ अभी भी वही है कि x plus one upon x का मान रूट थ्री है, तो बताओ इसका मान क्या होगा। बोलो अगर ये दिया हुआ था तो हमें पता है x की पावर सिक्स माइनस वन होता है। तो बच्चों x की पावर सिक्स माइनस वन होता है, मैं इसे मिटाई देता हूँ, फिर आपको यही सोल्व करके बताता हूँ। क्या है कि फिर बच्चों के वो रहते हैं कि सर बड़ा बड़ा लिखो, ठीक है, तो आप बाद में लिख लेना, आप पहले इधर देखो। मैं आपसे कहता हूँ कि x की power seventy three plus one upon में x की पावर सेवेंटी थ्री का मान क्या होगा। तोड़ दो क्वेश्चन x की पावर सिक्स में, तो बच्चों x की पावर सिक्स बोलो कितनी बार टूट जाएगा, आपके पास टूट जाएगा कितनी बार, बारह, ट्वेल्व सेवन जा सेवेंटी टू होते हैं ना, बारह छः यानी बहत्तर, बोलो बच कितना गया x। जितना इजी हो सकता है तोड़ना उस हिसाब से तोड़ दो। वन अपॉन में x की पावर कितना हो गया ट्वेल्व, और बच्चों यह कितना हो गया x, माइनस वन की पावर ट्वेल्व, बोलो ये तो कितना हो गया आपके पास में वन, तो ओवरऑल बचा क्या x प्लस वन अपॉन में x। बोलो उसका मान तो क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया हुआ था रूट थ्री, आंसर बन जाएगा। x की पावर सेवेंटी फोर पूछ ले तो, x की पावर सेवेंटी फोर पूछ ले तो बच्चों क्या बन जाएगा, वन अपॉन में x की पावर सेवेंटी फोर पूछ ले तो बोलो x की पावर सिक्स की पावर ट्वेल्व बेहतर हो गया, बचा कितना चौहत्तर, तो एक्स स्क्वायर प्लस ऐसा ही केस बिल्कुल यहाँ बनेगा, ठीक है एक्स स्क्वायर, तो overall x square plus one upon में एक्स स्क्वायर आ जाएगा, जो आपके पास में कितना होता है वन बन जाएगा। अरे ठीक है, तो ये बात आप इस तरीके से सोल्व कर सकते हो सारे के सारे क्वेश्चन। अब बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर, छिहत्तर, एक हज़ार दो, एक हज़ार तीन, पाँच हज़ार छः, कुछ भी वैल्यू आए तो क्वेश्चन में अगर ये दिया हुआ है तो पूरे क्वेश्चन को एक्स की पावर सिक्स में तोड़ सकते हो, ठीक है। चलो मैं इस पर बेस्ड जो सीरीज के क्वेश्चंस आते हैं वो भी मैं आपको एक दो करवा देता हूँ ताकि आप उसको समझ पाओ। देखो देखो क्वेश्चन आपके पास इस तरीके से बन जाएगा। बच्चों कल की क्लास में बताया था x प्लस वन अपॉन में x का मान रूट थ्री है, वन है, तो मैंने बताया था x क्यूब का मान माइनस वन होता है। वहां पर एक्सप्रेशन था x क्यूब प्लस का वन जीरो, तो मैंने कहा था x क्यूब प्लस वन का मतलब होता है x की पावर जीरो, तो आपके पास में और रिजल्ट बराबर में जीरो था। अगर बेस सेम है और पावर में डिफरेंस अगर तीन का आ रहा है तो बच्चों रिजल्ट कितना आ जाता था, जीरो हो जाता था। यहाँ पर भी क्या वैसी सिचुएशन बन रही है क्या कि x की पावर सिक्स बच्चों यहाँ माइनस वन है, तो x की पावर सिक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो, तो यहाँ x की पावर सिक्स और वन को क्या मैं यहाँ पर x की पावर ज़ीरो लिख सकता हूँ क्या? कि किसी भी नंबर के ऊपर पावर ज़ीरो है तो वो वन होता है और ज़ीरो है ही है। अगर बेस वही है और पावर के बीच में डिफरेंस कितने का है? छः का, तो बताओ रिजल्ट कितना आएगा? ज़ीरो। लेकिन कंडीशन होनी चाहिए कि x plus one upon x का मान कितना हो? रूट थ्री। पहले एक बार बेसिक से बना देता हूं, फिर आप ये वाली अप्रोच लगाकर जल्दी से क्वेश्चन से बाहर आ सकते हो। क्वेश्चन बन जाएगा वन प्लस एक्स की पावर सिक्स ट्वेल्व, इसी तरीके से क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, देखो इसका मान आपसे पूछ लिया जाएगा। ठीक है, ये सीरीज वाले क्वेश्चंस कहलाते हैं। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ था ये और इसका मान आपसे पूछ लिया। जैसे ही आपने क्वेश्चन में ये देखा तो आपको पता है रिजल्ट x की पावर सिक्स कितना होता है, माइनस वन। तो तोड़ दो इस पूरे क्वेश्चन को x की पावर सिक्स माइनस वन में। तो बेसिक तरीका तो ये होगा कि x की पावर सिक्स बोलो, यहाँ क्या कह सकते हो, फाइव, वरना तो आप डायरेक्ट समझो यहाँ पावर के बीच में कितने का डिफरेंस है, छः का। बोलो ये जीरो देगा, बोलो ये कितना देगा, जीरो देगा, बोलो ये कितना देगा, जीरो, और आंसर आ गया। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो पहली बार चीज़ों को समझ रहे होते हैं, कहीं ना कहीं एडवांस मैथ उनका थोड़ा सा कमज़ोर होता है, तो ये वाली चीज़ भी आप देख लो। आपने जैसे ही ये देखा तो ये रिजल्ट आपको पता है, तो x की पावर सिक्स की पावर फाइव कह सकते हो, प्लस x की पावर सिक्स, बोलो पावर कितनी हो जाएगी यहाँ, चार, चौबीस बन गया। X की पावर सिक्स की पावर कितनी हो गई बच्चों यहाँ, तीन। बच्चों यहाँ आप कोई बच्चा सोचे कि सर उन्नीस हो जाए, बीस हो जाए, तो कोई परेशानी नहीं है, x की पावर थ्री की पावर थ्री और यहाँ कुछ बच जाएगा और आगे कुछ इस तरीके का एक्सप्रेशन बच रहा होगा। अगर यहाँ एक्स स्क्वायर आ गया तो आगे बच रहा होगा वन अपॉन में एक्स स्क्वायर बच रहा होगा, ठीक है, ताकि वहां से आप x square plus one upon x square करके भी क्वेश्चन को सोल्व कर दो। ऐसा नहीं है कि अकेला एक्स स्क्वायर बच जाएगा। प्लस बोलो यहाँ आपके पास क्या हो जाएगा, x की पावर सिक्स की पावर टू, ये तो x की पावर सिक्स है ही, प्लस का वन, माइनस वन के ऊपर पावर फाइव, बोलो माइनस वन, बोलो ये आपके पास प्लस वन, ये माइनस वन, ये plus one, minus one, plus one, ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, और आंसर आपके पास कितना आ गया है, ज़ीरो आ गया है। ठीक है, तो ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। आवाज़ और आपको जो क्लैरिटी है वीडियो की वो बहुत अच्छे से आ रही होगी। अगर थोड़ी सी आवाज़ कम भी आ रही है तो थोड़ा सा वो देखना कि मैंने भी थोड़ा सा वैक्सीनेशन करवा लिया है, ठीक है, फर्स्ट जो डोज होती है वो मैंने लगवा ली है, तो थोड़ी सी वीकनेस ऐसा आ जाती है जिन्होंने लगवाया है थोड़ा सा, वैसे ऐसी कोई बात नहीं है, I am strong, ऐसा कोई परेशानी होगी नहीं मुझे। चलो देखते हैं, ठीक है बच्चों, आगे एक क्वेश्चन मैं आपको कहता हूं कि आप जल्दी से उसे सोल्व करके मुझे बता दो कि x की पावर 72 प्लस आपके पास में x की पावर 36 प्लस x की पावर 30 प्लस x की पावर 6 प्लस का वन का मान कितना हो जाएगा।
तो देखो आपको देखते ही रिजल्ट के बारे में तुरंत सोचना चाहिए। क्वेश्चन में ये दिया हुआ था आपके पास में, तो पता है रिजल्ट ये होता है। बोलो इसका मान कितना हो गया? जीरो। बोलो इसका मान कितना हो गया? जीरो। बोलो इसका मान क्या हो जाएगा? X की पावर सिक्स, बोलो क्या लिख दूं यहाँ? ट्वेल्व। ट्वेल्व सिक्स कितने होते हैं? सेवेंटी टू आपके पास में। तो बच्चों माइनस वन के ऊपर पावर ट्वेल्व करोगे तो बोलो रिजल्ट आपके पास कितना आ जाएगा? प्लस का वन बन जाएगा। ठीक है, ये बात अच्छे से आपको समझ में आ गई है। चलो कुछ क्वेश्चंस मैं आपके साथ भी शेयर करता हूँ और अपन दोनों अब मिलकर क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं। आपके सामने क्वेश्चन आता है, जल्दी से सोल्व करो, फिर मैं आपको करवाता हूँ। चलो देखते हैं अब हम इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या बनना चाहिए। देखो आपसे कहा गया है x plus one upon x का मान जीरो नहीं है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। और क्वेश्चन ने कहा x cube plus one upon में एक्स क्यूब का मान क्या है बच्चों? जीरो है। तो इसका मान आपसे पूछना चाह रहा है। क्वेश्चन में आपको मिल गया है हिंट कि ये क्वेश्चन आपको कहां पर लेकर जाना चाह रहा है। बच्चों x cube plus one upon में एक्स क्यूब का मान जीरो है, पहचानो यहां से, और x plus one upon x का मान जीरो नहीं है। अगर बच्चों ये अगर जीरो है तो अपन कह सकते हैं x plus one upon x zero नहीं है, तो ये तो तभी होगा जब x plus one upon x का मान बोलो क्या होगा? रूट थ्री। अरे हाँ या ना? तो क्वेश्चन में आपको डायरेक्ट हिंट नहीं देकर कुछ स्क्वायर के फॉर्मेट में दे देगा या कुछ ऐसे फॉर्मेट में आपको दे देगा। तो बच्चों x cube plus one upon x cube का मान जीरो है, इस बात से आप क्या समझ रहे हो कि x plus one upon x का मान क्या होगा? रूट थ्री। बोलो हाँ या ना? बोलो जीरो नहीं होना चाहिए था, बोलो वो बात भी हमने सेटिस्फाई करी है। तो x plus one upon x का मान रूट थ्री है, तो बच्चों रूट थ्री की पावर जब आप फोर करोगे तो मुझे बताओ आंसर आपके पास कितना आ जाएगा? नाइन, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखो एक ट्रिग्नोमेट्री का भी एक क्वेश्चन मैं आपको सोल्व करवाता हूं। यहाँ पर एक क्वेश्चन बन जाता है कि सेक थीटा प्लस का कॉस थीटा आपके पास में रूट थ्री है, और बच्चों आपसे कह दिया जाएगा सेक, सेक आपके पास में cube theta plus cos cube theta का मान आपके पास में क्या होगा। अगर आपको थोड़ा सा पता है ट्रिग्नोमेट्री के बाद में बारे में तो अच्छी बात है, वरना तो मैं आपको इस पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा। आपको इतना तो पता होना चाहिए कि साइन और कॉसेक एक दूसरे के रेसिप्रोकल, कॉस और अपने पास में क्या हो गया साइन कॉसेक के, कॉस आपके पास में सेक के, टेन आपके पास में किसके, कॉट का रेसिप्रोकल होता है। आपको ये बात पता है कि कॉस थीटा जो होता है वो वन अपॉन में क्या होता है, सेक थीटा होता है।
तो बच्चों अगर मैं इसे x बोलने लगूं तो x plus one upon में x हो गया है क्या? अगर x plus one upon में x का मान अगर रूट थ्री हो गया तो मुझे बताओ x cube plus one upon में x cube का मान आपके पास कितना आ जाएगा? ज़ीरो। बोलो आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? ठीक है, आ गई है ये बात समझ में। तो ये बात आपको पता होना चाहिए कि कॉस थीटा बराबर वन अपॉन सेक थीटा या सेक थीटा बराबर वन अपॉन में कॉस थीटा। आपको पास में अब देखो क्वेश्चन आपको लग रहा था ट्रिग्नोमेट्री का है, जबकि प्रॉपर्टी इसमें कौन सी लग रही है? एल्जेब्रा की लग रही है। चलो एक क्वेश्चन और मैं आपके सामने रखता हूं, आप उसे मैं चाहूंगा कि सभी स्टूडेंट पहले सोल्व करें, फिर जाकर ही वीडियो में सॉल्यूशन देखें। चलो देखते हैं इस वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन। बच्चों देखते ही आपको आंसर का पता लग जाना चाहिए, इस तरीके से बात आपको समझ में आनी चाहिए। क्वेश्चन में देखा ए की power four minus A square plus one का मान जीरो है, तुरंत पहचान जाओ ए की पावर सिक्स बराबर माइनस वन है। ये बात कितने स्टूडेंटों को पता चल गई है? इस बात को आप आइडिया लगा लो कि ये बात पता चली या नहीं पता चली। जैसे ही ये देखा, अब किसी को पता चल रहा है कि भाई नहीं पता नहीं कैसे लिख दिया ये बात। अरे भाई ऐसे क्वेश्चन हमने बहुत किए हैं। अगर मैं यहाँ थोड़ा सा रुकूं और सोचूं कि ए स्क्वायर का डिवाइड कर दो, तो बच्चों A square plus one upon में ए स्क्वायर का मान क्या वन आ जाएगा क्या? A square plus one upon A square का मान कितना आ जाएगा? वन। अगर A square plus one upon A square का मान अगर वन आ गया, अब मिल रहा है कुछ आपको हिंट, जरूरी नहीं है आपको x plus वन अपॉन में x equals to root three minus root three ही दिखेगा, वो आपके पास में स्क्वायर के फॉर्मेट में रख सकता है तो क्वेश्चन ऐसा होगा, आपके पास क्यूब के फॉर्मेट में रख सकता है तो लास्ट बोर्ड पर क्वेश्चन कराया था। हर तरीके से हर एंगल से उस चीज़ को पढ़ते हुए आगे चलना है। तो बच्चों आपको पता है ये तो तभी होता है जब a plus one upon A का मान कितना होता है रूट थ्री। तो बताओ ये बात मैंने सही लिखी है क्या? ठीक है, तो a की पावर सिक्स माइनस वन हो गया, तो बच्चों ये हो गया a की पावर सिक्स का स्क्वायर करोगे तो पॉजिटिव वन, बोलो ये आपके पास क्या देगा माइनस वन, ये क्या देगा प्लस वन, तो बोलो आंसर आपके पास कितना आ गया पॉजिटिव वन। चलो अब मैं थोड़ा सा चेंज करते हुए इस पर एक अच्छा सा क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप इस पर अच्छे से अप्रोच लगाओगे।
चलो देखते हैं अब हम इस वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन। बच्चों ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपके पास में, ठीक है, और ये अपन को मेंस वाली जो शीट होती है उसके अंदर भी आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। रूट थ्री एक्स की power six minus three x cube plus root three का मान जीरो दिया हुआ था और ये पूछ रहा था। तो बच्चों जैसे आपने देखा ये सीरीज वाला क्वेश्चन है, ये 54 थोड़ी सोल्व होने लगेगा, ये कुछ इस तरीके से आपके सामने ब्रेक हो रहा होगा जिससे क्वेश्चन के आंसर पर आप बहुत जल्दी से पहुंच जाओ। और वो ब्रेक कैसे होगा, जो क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है वहीं पर आपको कुछ सोचना होगा। बच्चों यहाँ पर रूट थ्री की पावर, रूट थ्री एक्स की पावर सिक्स, ये थ्री एक्स क्यूब है और यहाँ पर रूट थ्री है। थोड़ा सा एक बात को यहाँ सोचो, अगर मैं यहाँ पर बच्चों अब मैं चाहूँगा कि पहले आप खुद अप्रोच लगाओ फिर जाकर सॉल्यूशन देखो। अगर मैं बता दूंगा कि हाँ अगर ऐसा कर देंगे फिर तो आपको समझ में आ ही जाएगा कि हाँ ऐसा कर देंगे और आंसर आ जाएगा। आप मुझे एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ एक्स क्यूब का डिवाइड कर दूं, किसका, एक्स क्यूब का डिवाइड अगर मैं कर दूंगा तो यहाँ एक्स क्यूब रहेगा, यहाँ सिंगल पावर हो जाएगी और यहाँ वन, यहाँ पर तो कुछ नहीं बचेगा और यहाँ वन अपॉन में एक्स क्यूब आ जाएगा, ठीक है। कुल मिलाकर आपको रेसिप्रोकल पर ध्यान देना है, x प्लस वन अपॉन में एक्स, ठीक है, चाहे x square plus one upon x square, चाहे x cube plus one upon में एक्स क्यूब, रेसिप्रोकल पर ध्यान देना है, ठीक है। लेकिन बच्चों यहाँ पर आपके पास में रूट थ्री और प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो आप यहाँ ऐसा करो रूट थ्री एक्स क्यूब से यहाँ डिवाइड कर दो सेपरेट सभी जगह, तो यहाँ आपके पास में क्या बचेगा, एक्स का क्यूब, यहाँ बचेगा आपके पास में एक्स का क्यूब, बोलो यहाँ आपके पास में क्या बचेगा, माइनस का रूट थ्री प्लस, बोलो यहाँ आपके पास में क्या बचेगा, वन अपॉन में एक्स का क्यूब, बोलो क्या ये इक्वल टू जीरो है क्या। बस एक सिंगल स्टेप आपको सोचना होगा कि यहाँ क्या अप्रोच लगाया जाए। जैसे ही आप वो अप्रोच लगाओगे क्वेश्चन इस तरीके से टूटेगा कि आपको लगेगा कि आपको हंसी आएगी कि इतना सा सॉल्यूशन है क्या, लेकिन वो सिंगल अप्रोच आपको सोचनी पड़ेगी। तो मुझे बताओ यहाँ से x cube plus one upon में एक्स क्यूब का मान कितना हो गया है, रूट थ्री हो गया है, ठीक है बच्चों। अब बच्चों कहीं ना कहीं ये देखो अल्फा अगर मैं इसे बोल दूं, दो चीज़ें रेसिप्रोकल के साथ में रूट थ्री दिया हुआ है तो आप अपनी अप्रोच पर पहुंच चुके हो। किसी को अजीब सा लग रहा है तो ये देखो, अगर मैं इसे अल्फा मान लेता हूँ या मैं इसे ए मान लूँ तो a plus one upon a का मान अगर रूट थ्री है, a plus one upon a का मान अगर बच्चों रूट थ्री है तो ए की पावर सिक्स आपके पास में माइनस का वन होता है। बोलो होता है या नहीं होता आपके पास में। अब a का मान आपके पास में बोलो क्या मान रखा है, एक्स क्यूब, तो एक्स क्यूब की पावर बच्चों सिक्स, यानी यहाँ पर x की पावर जो 18 होगी, x की पावर जो 18 होगी वो बच्चों वो माइनस का वन होगी। क्या ये वाली बात समझ में आ रही है क्या बच्चों? यहाँ x plus one upon x का मान रूट थ्री नहीं है, x cube का मान है।
अगर मैं इसे कहीं ना कहीं a मान लेता हूं तो a plus one upon a का मान रूट थ्री है, तो आपको पता है a की पावर सिक्स माइनस वन होता है। A क्या मान रखा है, x का क्यूब, तो उसके ऊपर पावर सिक्स लगाओगे तो x की पावर एटीन, तो वो माइनस वन है। तो बच्चों जब आप इसे यहाँ पुट करोगे तो x की पावर अठारह, इसके ऊपर कितना आ जाएगा तीन। तो बच्चों यहाँ पर जल्दी जल्दी आप ऐसे सोच लो, अठारह तीन चौवन, तो बोलो यहाँ आ गया माइनस वन, बोलो यहाँ क्या आ गया अठारह, जब आप यहाँ पुट करोगे तो प्लस का वन, यहाँ माइनस का वन, यहाँ प्लस का वन, बोलो यहाँ आपके पास आंसर क्या हो जाएगा जीरो। उम्मीद है ये बात आपको अच्छे से समझ में आई होगी। चलो देखते हैं अब हम आगे कुछ और। देखो ऐसे ज़रूर जब आप वैक्सीनेशन लगाओगे, घर पे बैठे रहोगे ना, करोगे तो ज़रूर आपको ऐसा हो सकता है कि आपको फील ना हो, लेकिन अब जैसे मैं कंटिन्यू यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ तो मुझे ज़रूर ऐसा फील हो रहा है कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी वीकनेस है, चाहे कितना ही आप स्ट्रॉन्ग हो जाओ। चलो लेकिन अपने मन में ज़रूर रखना होता है कि हाँ आप बिल्कुल ठीक हो, नहीं तो पता चले कि आप अपने आप में ही मानकर चल लो, फिर थोड़ा सा वहाँ से हिंट मिले और आप और ज़्यादा हो जाओ। चलो कोई बात नहीं। देखो इधर x प्लस वन अपॉन में x का मान मैं आपसे कह रहा था टू है, x प्लस वन अपॉन में x का मान आपके पास कितना है बच्चों, माइनस का टू है। तो यहाँ से x का मान आपके पास क्या होगा वन, यहाँ से x का मान आपके पास क्या होगा माइनस का वन। प्रूफ करना है तो बच्चों वैसे तो आप सीधा सीधा देख भी रहा होगा, x की वैल्यू वन है तो वन प्लस वन इक्वेशन पर सेटिस्फाई हो रहा है, तो ये बात सही है। वरना तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ से आप x LCM ले लो, x LCM ले लोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस का वन, x इधर जाएगा तो टू एक्स, तो मुझे बताओ ये कहीं ना कहीं एक्स स्क्वायर टू एक्स इधर आएगा तो माइनस का टू एक्स प्लस का वन का स्क्वायर इक्वल टू ज़ीरो आ जाएगा क्या? अरे आ जाएगा क्या? और मुझे बताओ ये क्या है आपके पास, ये x माइनस वन का स्क्वायर बराबर ज़ीरो है। तो बच्चों यहाँ से x की वैल्यू क्या पॉजिटिव वन आ जाएगी क्या? अरे आ जाएगी क्या यहाँ से? ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ से भी सोच सकते हो, ये भी बिल्कुल उसी तरीके से आप सोच पाओगे। X LCM ले लो, एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का वन प्लस का बन जाएगा स्क्वायर, तो यहाँ x की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी। क्वेश्चन यहाँ पर बिल्कुल वैसा ही बनेगा, x की पावर सात सौ दो प्लस x की पावर नौ सौ चौदह, ज़रूरी नहीं यहाँ पर पावर सेम ही बने आपके पास में, कुछ ऐसा बन जाएगा। X plus one upon x का मान अगर टू है तो बच्चों x की पावर सेवन जीरो टू, बोलो x का मान तो वन होता है। इस क्वेश्चन के अंदर आपको ये दिया हुआ है तो x का मान कितना होता है वन। और बच्चों वन के ऊपर तो कितनी पावर लगा दो, ठीक है, वन के ऊपर तो कितनी पावर लगा दो, क्या रिजल्ट चेंज हो सकता है क्या? बोलो आंसर कितना आ जाएगा टू। अगर यहाँ साइन किसका होता माइनस का, तो बच्चों आंसर उस केस में कितना हो जाता जीरो। मैं आपसे कहूँ x plus one upon x का मान अगर माइनस का टू है तो x की पावर सात सौ चार प्लस वन अपॉन में x की पावर सात सौ चार का मान कितना हो जाएगा?
माइनस वन होता है, माइनस वन के ऊपर पावर इवन करोगे तो बच्चों अपने पास में वन आएगा, यहाँ पर रिजल्ट भी वन आएगा और बोलो फाइनल आंसर आपके पास कितना तैयार हो जाएगा, टू हो जाएगा। ठीक है, चलो आज की क्लास में मैं इतना ही रखता हूँ, थोड़ी सी परेशानी हो रही है। ठीक है, ऐसे आगे अपन नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू कर लेंगे। और आपका एल्जेब्रिक फंक्शन आपका कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, आज अपन इतना ही रखते हैं। ओके, थैंक यू, अच्छे से पढ़ाई करते रहो, धन्यवाद।